नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका StudyIQ PCS में। आप हैं मेरे साथ, मेरा नाम है सुमित। और दोस्तों एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं। मतलब अच्छी खबर तो ये बिल्कुल भी नहीं है और ये बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा चिंता का विषय है। जहाँ तक बात है हमारे देश के जो स्पोर्ट्स पर्सन हैं, जितने भी लोग हमारे देश में स्पोर्ट्स को एज ए करियर चूज़ करते हैं या फिर उसके अंदर जाते हैं, हम देखते हैं ऑलरेडी वो कई सारी मुश्किलें फेस करके स्पोर्ट्स में पहुंचते हैं। क्योंकि आप जानते हैं हमारे देश में एक स्टूडेंट के पास अक्सर ये देखा जाता है कि या तो वो पढ़ाई की फील्ड में जाए या फिर वो स्पोर्ट्स में अपना करियर बनाए। और जब स्पोर्ट्स में कोई कोई व्यक्ति करियर बनाता है तो उसकी पढ़ाई एक तो छूट जाती है और दूसरी कि स्पोर्ट्स इंफ्रास्ट्रक्चर की भी इंडिया के अंदर कमी है, जिससे ट्रेनिंग उनको प्रॉपर नहीं मिल पाती है। और फिर बाद में अगर वो स्पोर्ट्स को एज ए करियर चूज़ करते हैं तो बहुत सारी अनिश्चितताएं रहती हैं, बहुत सारी अनसर्टेनिटीज़ रहती हैं, जिसके बाद आप देखते हैं कि कई सारे स्पोर्ट्स पर्सन जो होते हैं बाद में कुछ ऐसी जॉब्स भी कर रहे होते हैं जो कि वो कहीं से भी उस जॉब को डिज़र्व नहीं करते हैं, यानी कि बहुत ही दयनीय स्थिति में जीवन बिताते हैं। तो एक स्पोर्ट्स पर्सन ऑलरेडी बहुत सारी मुश्किलों का सामना करके पहुंचता है। जो स्पोर्ट्स अकेडमीज होती हैं, जो नेशनल चैंपियनशिप्स होती हैं, जो इंटरनेशनल चैंपियनशिप्स होती हैं, वहाँ तक पहुंचना बहुत बड़ी बात होती है। क्यों? क्योंकि हर एक स्पोर्ट्स पर्सन अपना संघर्ष करके आया होता है, अपने गांव से निकल कर आता है, अपने स्कूल से निकल कर आता है और अपने अपने एरिया में संघर्ष करके सब लोग यहाँ पहुँचते हैं। और फिर जब ऐसी खबरें सुनने को मिलती हैं तो ये बहुत बड़ा एक चिंता का विषय है और पूरे ही जो हमारी स्पोर्ट्स फ्रेटर्निटी है उसके लिए उसको एक तरह से ये कॉन्फिडेंस उसका तोड़ता है। तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अगर हमें अपने स्पोर्ट्स फ्रेटर्निटी को अच्छा करना है, स्पोर्ट्स का एनवायरनमेंट अपने देश में अच्छा करना है और ज़्यादा हम चाहते हैं कि जैसे olympics में इंडिया की जो परफॉर्मेंस आपने देखा कि पहले इस बार के olympics में पिछले बार के olympics से बेहतर प्रदर्शन रहा और सरकार ने इसमें कई सारे एफर्ट्स लगाए, जैसे खेलो इंडिया प्रोग्राम, इस टाइप की चीज़ें चलाई गई, सारे प्रोग्राम चलाए गए। लेकिन ये प्रोग्राम्स तभी में तभी सही में सफल होंगे जब हम यहाँ पर कॉन्फिडेंस देखें हर एक स्पोर्ट्स पर्सन को, अगर वो स्पोर्ट्स की फील्ड में आता है तो उसके साथ सम्मानजनक व्यवहार होगा, उसको अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी, साथ ही में उसका जो फ्यूचर है वो सिक्योर होगा। ये कॉन्फिडेंस होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और ऐसे में दोस्तों एक केस हुआ है हाल ही में कि जो स्पोर्ट्स फेडरेशन है, जो इंडिया की रेसलर्स, इंडिया की जो रेसलर्स फेडरेशन है, उसके जो प्रेसिडेंट हैं उसके ऊपर गंभीर आरोप लगे हैं sexual harassment के। और ये किसने लगाए हैं? ये लगाए हैं Vinesh Phogat ने। और Vinesh Phogat एक ऑलरेडी इंडिया के अंदर मल्टी गेम्स के अंदर, जैसे कि एशियन गेम्स में और उसके अलावा कॉमनवेल्थ में गोल्ड जीतने वाली पहली ऐसी अकेली महिला रेसलर हैं जिन्होंने अलग अलग गेम्स में गोल्ड और ब्रॉन्ज दोनों ही तरह के मेडल्स जीते हैं। और इन्होंने गंभीर आरोप लगाए हैं जो कि रेसलर फेडरेशन ऑफ इंडिया है उसके प्रेसिडेंट के ऊपर कि यहाँ पर इन्होंने कहा कि हालांकि इनके साथ कभी इस तरह का सेक्सुअल असॉल्ट या फिर सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन इनका नहीं हुआ है, लेकिन इन्होंने ऐसे कई लड़कियों की कहानी सुनी, कई लड़कियां इनके पास आई, उन्होंने अपनी इन्हें कहानी बताई कि उनके साथ क्या-क्या हुआ, किस तरह की चीज़ें उनके साथ हुई, कैसी उनकी चीज़ें उनको फेस करनी पड़ी। और इसके बाद फिर इन्होंने फैसला लिया कि ये उन लड़कियों की आवाज़ उठाएंगी और फिर ये पब्लिक में आके इस एलिगेशन को लगाती हैं जो प्रेसिडेंट हैं उनके ऊपर, डब्ल्यूएफआई के यानी कि रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के जो प्रेसिडेंट हैं उनके ऊपर। अब दोस्तों आप अगर यहाँ पर देखेंगे जो स्पोर्ट्स में लड़कियाँ आती हैं वो एक बहुत ही नॉर्मल बैकग्राउंड, बहुत ही हम्बल बैकग्राउंड से आती हैं। ज़्यादातर आप देखेंगे जो स्पोर्ट्स पर्सन होते हैं वो गांव के क्षेत्र से आते हैं और बहुत ज़्यादा संघर्ष करके पहुंचते हैं। और ऐसे में जब वो कुछ गलत चीज़ें फेस करते हैं, कुछ गलत तरह की पॉलिटिक्स या फिर सेक्सुअल असॉल्ट टाइप की जैसी चीज़ें अगर वो फेस करते हैं तो दोस्तों वो इतनी आसानी से आवाज़ नहीं उठा पाते हैं, क्योंकि उनके पास कोई और ऑप्शन नहीं होता है उस स्पोर्ट्स के अलावा। अगर वो उस स्पोर्ट्स एज ए करियर से हाथ धो बैठेंगे तो उनके पास और कोई अच्छा ऑप्शन लाइफ में नहीं होता है। और इन्हीं चीज़ों को ध्यान में रखते हुए ऐसे स्पोर्ट्स, ऐसे जो लड़कियां आती है गांव से और स्पोर्ट्स में करियर बनाना चाहती हैं, फिर वो अपनी आवाज़ नहीं उठाती हैं। और इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए जो Vinesh Phogat हैं उन्होंने इनकी आवाज़ उठाई है और इसके रिगार्डिंग जंतर मंतर पर धरना प्रदर्शन चल रहा है। तो आप देख सकते हैं ये सारे रेसलर्स इंडिया के नेशनल इंटरनेशनल लेवल के प्लेयर्स हैं और ये आज धरना दे रहे हैं, सड़कों पर हैं। जंतर मंतर की सड़क पर आप देख सकते हैं ये है Vinesh Phogat, जो कि इस पूरे एलिगेशन में सबसे पहले खुलकर सामने आई, पब्लिकली इस बात को इन्होंने डिक्लेयर किया। फिर इसके अलग अलग प्रतिक्रियाएं लोगों की देखने को मिली, सरकारों की और बाकी जो जैसे वुमेन से रिलेटेड ऑर्गेनाइजेशन है, दिल्ली की ही एक दिल्ली कमीशन ऑफ वुमेन जो है डीसीडब्ल्यू, उनकी जो हेड है स्वाति मालीवाल, वो भी सामने आए और उन्होंने कहा कि जो पुलिस है, सिटी पुलिस है दिल्ली की, वो कंप्लेंट फाइल करे इन सभी लोगों के खिलाफ जिनके ऊपर एलिगेशंस लगे हैं। और साथ ही में दूसरे बाकी जो रेसलर्स हैं वो भी इनके समर्थन में आए, जैसे कि बजरंग पूनिया है जो कि ऑलरेडी आप देखेंगे tokyo olympics में ब्रॉन्ज मेडलिस्ट थे और ब्रॉन्ज मेडल जीत के आए थे, ये भी समर्थन में आए हैं और कहा है कि भाई जो सही बात है और खुलकर सामने आए। और एक जो स्पोर्ट्स पर्सन है कोई भी, वो अपना करियर बनाने आता है, बहुत मुश्किलों से आता है, उनकी ज़रूरतों को ध्यान में रखना सबसे बड़ी जिम्मेदारी है सरकार की और जो स्पोर्ट्स अकेडमीज होती हैं देश की उनकी। और जो इस पर जो स्टैंड है रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के जो प्रेसिडेंट हैं बृजभूषण शरण सिंह, उनका ये स्टैंड है कि उनके ऊपर ये जो आरोप लगाए गए हैं ये इनमें कोई सच्चाई नहीं है और अगर ऐसा होता है तो उन्होंने कहा मैं सुसाइड कर लूँगा।
ऐसी उन्होंने बात यहाँ पर कही है। और आप देख सकते हैं कि इन्होंने भी अपने बचाव में इस एलिगेशंस को बताया है कि इनमें कोई सच्चाई नहीं है इन एलिगेशंस के अंदर, क्योंकि बाकी और लड़कियां और बाकी किसी ने भी Vinesh Phogat के अलावा और किसी ने भी इनके ऊपर ऐसे आरोप नहीं लगाए हैं, इन्होंने ये बात कही है। और अगर ऐसी कोई बात है तो बाकी लोगों को भी, बाकी लड़कियों को भी, बाकी जो रेसलर्स हैं, वुमेन रेसलर्स, उनको भी सामने आना चाहिए था। और इस पर गवर्नमेंट ने जो स्टैंड लिया है, गवर्नमेंट ने ये कहा है कि इन्हें क्लैरिफिकेशन चाहिए, जो रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया है WFI से, इनको क्लैरिफिकेशन चाहिए बहत्तर घंटे में, ये क्लैरिफाई करें कि पूरा मामला क्या है और कैसे चीज़ें हों। और इसके बाद अगर कोई भी क्लैरिफिकेशन नहीं नहीं आती है, कोई भी जवाब जवाब बहत्तर घंटे में नहीं आता है, तो फिर कार्रवाई की जाएगी WFI के ऊपर, जो कि रूल्स हैं उसके अकॉर्डिंग कार्रवाई की जाएगी। और अब यहाँ पर आप देख सकते हैं जो कि महावीर फोगाट हैं, यानी कि जो फोगाट सिस्टर्स हैं, उनके पिता जो हैं महावीर फोगाट, जिनके ऊपर दंगल मूवी भी बनी है, उन्होंने इनकी जो मूवमेंट है, ये जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं, इसको ज्वाइन कर लिया है। तो देखते हैं आगे इस पर कैसे क्या कार्रवाई होती है। लेकिन दोस्तों ये बहुत ही चिंता का विषय है कि देश के जो इंटरनेशनल प्लेयर्स हैं वो आज सड़कों पर है, इसीलिए इस न्यूज़ को हम और भी देखेंगे कि क्या इसके अंदर सामने निकल कर आता है और कैसे चीज़ें आगे बढ़ती हैं। तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, और अगर आपको मुझसे जुड़ना है तो इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो कर सकते हैं, साथ ही में pdf के लिए टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं, और मुझे कोई भी अगर क्वेरी हो तो मेल भी कर सकते हैं। तब तक पढ़ते रहेंगे, अपना ख्याल रखेंगे। धन्यवाद दोस्तों।